पिछले लगातार कई दिनों से इग्नू के छात्रों का कमेंट आ रहा था IGNOU re registration for July 2023 session को लेकर कि सर इसका जो लास्ट डेट है क्या एक्सटेंड होगा, क्योंकि इसका जो लास्ट डेट है 15 जून 2023 है री रजिस्ट्रेशन कराने के लिए जुलाई 2023 Session के लिए। तो छात्रों के मन में डर बना हुआ है क्योंकि जो असाइनमेंट जमा करने का लास्ट डेट था 15 जून 2023, इग्नू ने इसके बाद Last Date Extend नहीं किया। लेकिन आपको मैं बता दूं कि 15 मई से पहले इग्नू ने दो बार असाइनमेंट जमा करने का जो लास्ट डेट था वो एक्सटेंड किया था, इसके बाद क्लोज किया। लेकिन अभी जो इसका लास्ट डेट है Re-registration for July 2023 Session का, अभी ये फ्रेश डेट है। एक बार भी इग्नू ने अभी री रजिस्ट्रेशन का जो लास्ट डेट है एक्सटेंड नहीं किया है। तो इसका जो लास्ट डेट है मैं 100% कह सकता हूं कि Last Date Extend होगा, इसको 30 जून 2023 कर दिया जाएगा या फिर इसको सीधे एक महीने के लिए और बढ़ा के 15 जून 2023 कर दिया जाएगा। जो भी हो इग्नू अपने अनुसार देगा, लेकिन एक बार इसका Last Date Extend होगा, इतना मैं 100% आप सभी को विश्वास के साथ कह सकता हूं, क्योंकि एक दो बार Last Date Extend होता ही होता है, लेकिन अभी तक री रजिस्ट्रेशन का जो लास्ट डेट है एक्सटेंड नहीं हुआ है, तो अवश्य होगा, क्योंकि बहुत सारे छात्र हैं किन्हीं कारणों से, आर्थिक या किसी भी कारण से री रजिस्ट्रेशन नहीं करा पाए हैं, वो अपना 30 जून तक भी करा सकते हैं, क्योंकि 15 जून के बाद Last Date Extend एक बार अवश्य होगा। री रजिस्ट्रेशन क्या होता है आप सभी जानते हैं, फर्स्ट ईयर से सेकेंड ईयर में जाने के लिए, एक तरह से कहा जाए तो इग्नू में सेकेंड ईयर में एडमिशन के लिए री रजिस्ट्रेशन कराया जाता है। री रजिस्ट्रेशन कौन करा सकता है? जो भी छात्र जुलाई 2022 Session में ईयरली कोर्स में एडमिशन लिए थे, ऐसे छात्रों का जून 2023 में एग्जाम हो रहा है, तो ऐसे छात्र री रजिस्ट्रेशन कराएंगे, भले ही उनका रिजल्ट आए या नहीं आए, पूरा एग्जाम दिए हैं कि नहीं दिए हैं, लेकिन री रजिस्ट्रेशन आप सभी लोग करा लीजिए, यही सेकेंड ईयर में जाने के लिए है। इसके पहले आप मान लीजिए एक एडमिशन लिए हैं इग्नू में, एक वर्ष आपका बचा हुआ है, फाइनल ईयर आपका बचा हुआ है, लेकिन आपने री रजिस्ट्रेशन नहीं कराए हैं, कोर्स ड्यूरेशन अभी है, तो आप री रजिस्ट्रेशन करा के अपना एग्जाम दे सकते हैं। तो आप समझ गए होंगे कि री रजिस्ट्रेशन कौन करा सकता है। री रजिस्ट्रेशन के बारे में जानने के लिए विस्तृत जो वीडियो है वो आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। अन्य कोई भी आपके मन में प्रश्न हो Re-registration for July 2023 Session के लिए, तो निश्चित तौर पे आप हमसे कमेंट करके अवश्य पूछ सकते हैं और जान सकते हैं। आप हमारे Telegram चैनल को ज्वाइन कर सकते हैं, Instagram पे फॉलो कर सकते हैं, दोनों का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। री रजिस्ट्रेशन को लेकर जैसे ही कोई नोटिस सूचना आती है Last Date Extend करने का, तो मैं वीडियो के माध्यम से आप सभी को अवश्य सूचित कर दूंगा। आप सभी चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन अवश्य प्रेस कर लीजिएगा, ताकि जब भी कभी मैं इग्नू संबंधित कोई भी सूचना अपलोड करूं तो उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको प्राप्त हो जाए। तो आप सभी हमारे साथ अवश्य जुड़े रहिएगा।